आसमान में उड़ने वाले किसी भी पच्छी में इतनी हिमत नहीं होती कि वो इगल के गोसले में गुसके उसके अंडे के साथ छेड़का नहीं कर सके लेकिन साप एक ऐसा जीब है जो इगल के गुसले में गुसकर उसके अंडे को खा जाता है इसलिए साप और इगल के बीच में कटर दुस्मनी होती है और कहा जाता है जिस इलाके में इगल रहते हैं उस इलाके में एक भी साप देखने को नहीं मिलेगा क्यूंकि इगल अपने एरिया के सारे सापों को मार कर साप कर देता है लेकिन इगल और साप के इस दुश्मानी में जरूरी नहीं कि हर बार साप ही मारा जाए अगर किसी जेरिले साप के लपेटे में इगल आ जाए तो भले ही इगल असमन का राजा क्यों ना हो पर साप उसके लिए भीने नहीं छोड़ता जान